सबसे प्यारे और पवित्र स्थान पर आज तुम प्रवेश करने लगे हो। तो सीढ़ियों पर जैसे ही आप चढ़ेंगे तो उससे पहले एक एक सीढ़ी पर हाथ लगाते जाओगे और वो आखिरी सीढ़ी तक हाथ ले जाके वो माथे से लगाकर कहोगे, न जाने कौन कौन से भक्त यहाँ से गुजरे हैं, उन सब के चरण रज से अपने माथे को पवित्र करता हूँ। और जैसे ही अंदर प्रवेश करेंगे, ये अपने घर में बैठे बैठे करना आप मानसिक रूप से कि जैसे आप पहुंच ही गए। अंदर जैसे ही आप जाएंगे वहां भी टैप लगा हुआ पानी से हाथ धो लीजिए और मंदिर के अंदर प्रवेश करते समय आप घुटनों के बल बैठना, महसूस करना कि और तो कोई है नहीं, आज मैं हूं और मेरा भगवान। और प्रणाम करना और प्रणाम करते हुए कहना, मेरा प्रणाम स्वीकार करना, मेरे परिवार का, मेरे पितरों का, मेरे पूर्वजों का, मेरे पुरखों का, मेरे ऋषियों का, ज्ञानियों का, ध्यानियों का, सबका प्रणाम, धरतीवासी सभी लोगों का प्रणाम लेकर तेरे दर पर आया हूँ। भगवान सबकी ओर से नमस्कार करता हूँ। मानसिक रूप से वैसे महसूस करना कि आप तीर्थ में पहुंच गए हो और वहां जाकर प्रणाम कर रहे हैं। और बस उसी समय याद करना कि चारों तरफ शिखर, पर्वत शिखर जो दिखाई दे रहे हैं, वहां देवता खड़े हुए हैं और कुछ देवता अंदर प्रवेश कर गए। वहां उस मंदिर में मंत्रगान शुरू हो गया। आप भी उसी तरह से खड़े होकर मंत्र पाठ में ध्यान देना। कुछ आवाजें सुनाई दे रही होंगी, आंखें बंद करके बैठे होंगे घर में, लगेगा जैसे गुणगान हो रहा है परमात्मा का और aarti वंदन हो रहा है। आपके हाथ में भी एक थाल है, जिस थाल के अंदर चांद सितारे दीपक बन गए हैं, सोने से के सजे हुए उस थाल में हीरे जवाहरात जड़े हुए हैं और हीरे जवाहरात की तरह ही सितारे जगमगा रहे हैं। बस वो हाथ में लेकर आप aarti वंदन करने लगे हो। और जब aarti वंदन करने लगे हैं तो आप ही मुख्य पूजा करने वाले बन गए, देवता तो आपका साथ दे रहे हैं। और आप कह रहे हैं कि आज ये धरती, ये गगन, ये चारों दिशाएं आज मिलकर परमात्मा तेरा अभिनंदन कर रहे हैं और ये धरती से आया हुआ तेरा बालक तुझे प्रणाम करते हुए तेरा वंदन, तेरा aarti, अभिनंदन कर रहा है। तो अपने घर में बैठे बैठे घुमाओ अपने मन को और करो aarti भगवान की। और उसके बाद जब आप पुष्प अर्पित करते हैं पुष्पों से अर्चन करेंगे तो महसूस करना कि आपने नंदन वन के सारे फूलों को, सुगंधित फूलों को आमंत्रित कर लिया। ऊपर से नीचे तक बरसते हुए चारों तरफ फूल। अभी हम लोग जब यहाँ विचार कर रहे थे ना कि कैलाश शिखर बनेगा, कैलाश शिखर पर ऊपर से गंगा प्रकट होती हुई धरती पर बहेगी, जो आपके रायपुर में बनने जा रहा है, और ऊपर से नीचे गिरती हुई गंगा की धारा जब नीचे आएगी तो वो जो कुंड बनेगा, गौरी कुंड, जिसमें आकर गिरेगी, नीचे शिवलिंग जिसके ऊपर वो बूंदें गिरती हुई और नदी बहती हुई सामने जो झील होगी उसमें जाएगी, और भक्त लोग जो है पुल पार करते हुए सामने आएंगे। लेकिन एक साइड में कुछ कुंड बनेंगे स्नान करने वालों के लिए, तो उसी के साथ में एक नंदन वन बनेगा, बहुत तरह तरह के फूलों से भरा हुआ वो नंदन वन। उसी के बीच में चट्टान रखी जाएंगी, कहीं कहीं कोई भी भक्त आकर बैठकर भगवान का नाम जपना चाहे तो वहां बैठकर नाम जप सके, सिमरने हाथ में लेकर परमात्मा को पुकार सके। जब आप श्रद्धा भाव से ऐसी कोई भी कल्पना करते हैं तो यह ध्यान रख लीजिए, आपके अंदर साफ होना चाहिए, पूरा आकार प्रकार सही होना चाहिए, परमात्मा फिर वैसी चीज आपके सामने लाके प्रकट भी कर देते हैं। हर दिन अपने घर के मंदिर में बैठकर कोशिश करो कि आप सीधे पहुंच जाओ परमात्मा के दर पर। तो जब आप रोज हाजिरी लगाएंगे तो ये बात ध्यान रख लेना, कभी वृंदावन जाओ, कभी बद्रीनाथ जाओ, कभी केदारनाथ धाम जाओ, कभी द्वारिकाधीश के दर्शन करने के लिए जाइए, कभी सोमनाथ चले जाओ, कभी माता के दर्शन करने के लिए वैष्णो देवी जाइए। और चढ़ाई चढ़ते चढ़ते माता के दरबार में जब आप जा रहे हो, वो आनंद महसूस करो, अंदर अंदर जाप करते हो, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। मंत्र अंदर से निकल रहे हैं आपके। ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी भगवती सा बलादाकृष्य मोहाय महामाया प्रियच्छति दुर्गे स्मृत हर्षि भीति मशेष जंतो स्वस्थ मति मति विशुभम ददासी दारिद्र्य दुख भयहारिणी कातु धन्य सर्वोपकार करने सदा दृशिता शरणागतिनाथ परित्राण परायणे सर्वस्य aarti हरे देवी नारायणी नमोस्तुते। और बोलते बोलते आप बैठे हो अपने घर के मंदिर में और जाप चल रहा है, और नौ रूप उसके देखना, जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते।
जब आप नौ रूपों को ध्यान में रखकर अंदर से पुकार करते हैं, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। शक्ति के रूप को याद करते करते आप चलते जा रहे हैं, सीढ़ियां चढ़ रहे हैं। जैसे जैसे ऊंचाई पर जा रहे हैं अंदर से तरंग पैदा हो रही है। ये ध्यान रख लेना, मन से जब आप इस तरह से जाप करते हुए भगवान का या भगवती का, महादेवी का, महाकाली का उस स्वरूप का जब ध्यान करेंगे, कृपाएं आपको छूने लग जाएंगी। और हो सकता है वहां जाकर दर्शन करो तो माता मिले ना मिले, लेकिन अगर ऐसे भाव से बैठोगे तो आपके घर में ही दर्शन देने के लिए आ जाए, वहीं कृपा करने के लिए आ जाए। किसी किसी बेचारे को मंत्र बोलने नहीं आते, जयकारा बोलना भी नहीं आता, लेकिन भावना होती है। जिसके अंदर भावना वो उसको फिर भी कृपा होगी। कभी-कभी जा रहे होते हैं ना, एक बार हम लोग जा रहे थे वैष्णो देवी, चढ़ाई चढ़ रहे, तो कुछ लड़के लड़कियां भी जा रहे हैं। अब इधर से सब लोग बोलते हुए जा रहे हैं जय माता दी जय माता दी, ऊपर से जो भी आए वो भी जय माता दी बोले। इन बच्चों को आदत नहीं थी वो बोलने की, जैसे वो उधर से ऊपर से कहें जय माता दी, ये बोले सेम टू यू। वो फिर कहें जय माता दी, ये कहें सेम टू यू। आदत वही ना। लोग उनको देखे और हंसे, लेकिन बच्चों की भावना देखी हमने, उन्हें बोलना तो नहीं आता, लेकिन जैसे हाथ जोड़े जोड़े चल रहे थे। मुझे लग रहा था कि औरों के पास शब्द तो हैं, भावना नहीं। इनके पास शब्द नहीं है लेकिन भावना है, इन पर कृपा जरूर होगी। भावना से आप देखिए तो जाकर क्या चमत्कार होता है। इसलिए अपने घर में बैठकर भी जब आप याद करोगे तो दया करेगा वो। जिस भी तरीके से पहुंच सकते पहुंचो जरूर। तो इसलिए कहा कि ईश्वर के स्वरूप को याद कीजिए, ईश्वर के शासन को याद कीजिए, ईश्वर के कर्म फल व्यवस्था को याद कीजिए, और सबसे ज़्यादा जरूरी है लोक परलोक को भी जरूर ध्यान में रखें और पुनर्जन्म को भी जो माने। आस्तिकता यहाँ से जन्म लेती है, आस्तिक लोगों की यही तो बात है। और जैसा अपने आप को मानता है वैसा ही दूसरे के भी सुख दुख को माने। तो जब अपने जैसा व्यवहार दूसरों के साथ व्यक्ति करने लग जाता है तब कहते हैं धार्मिक हो गया।
आत्मनः प्रतिकूलानि परेशान न समाचरेत। जैसा हम अपने लिए चाहते हैं वैसा व्यवहार दूसरों के साथ करना शुरू कर दें, तब माना जाता है कि अब ये आदमी धार्मिक हो गया। और फिर एक आती है स्थिति जिसको कहते हैं आत्मनिष्ठा। आत्मनिष्ठा वो स्थिति जब आप अपने आप को ईश्वर का पुत्र मानकर अपने अंदर सोई हुई शक्तियों को जागृत करने के लिए अपने गुरु के सानिध्य में जाकर बैठते हैं और गुरु के द्वारा दिए गई सारी विधि विधान को अपनाकर अपने आंतरिक शक्तियों को जागृत करना शुरू करते हैं, तब आपके जीवन में एक अलग रूप शुरू होता है। इसे कहते हैं आत्मनिष्ठा। तब आप अपने को पहचानते हैं। अपने को पहचानने लगते हैं तो आपको समझ में आता है कि मैं शरीर नहीं। ध्यान में बैठेंगे ना तो आप अपने आप को देखेंगे, मेरे शरीर की छाया दिखाई दे रही है धूप में, लेकिन ना मैं छाया ना मेरा शरीर। शरीर मैं नहीं हूं, शरीर में मैं रहता हूं, आत्मा हूं। प्राण जो चल रहे हैं शक्ति बनकर शरीर में, वो प्राण भी मैं नहीं हूं, प्राण मेरे हैं, प्राणों में मैं रहता हूं, मैं चैतन्य हूं। मैं मन भी नहीं हूं, मन सारे कार्य कराता है शरीर से, लेकिन मन में भी मैं रहता हूं, मन मेरे कारण ही काम करता है क्योंकि मैं चैतन्य हूं। मैं बुद्धि हूं, डिसीजन लेने वाला, लेकिन बुद्धि भी नहीं हूं, बुद्धि में मैं रहता हूं। फिर कहा कौन हूं मैं? चैतन्य। इतनी छोटी सी शक्ति जो संसार की प्रबल शक्ति है वो आत्मा में हूं। और इस आत्मा को ही आप अपने अंदर यहाँ महसूस करते हुए जब परब्रह्म परमेश्वर से संबंध जोड़ते हैं तो यहीं से किरण निकलती हुई आकाश तक जाती हुई महसूस होती है कि आपकी तरंगे वहां तक जा रही हैं। कोई जब उसका आलोक तेज हो जाता है किसी व्यक्ति की साधना के द्वारा, जहां जहां तक दृष्टि डालेगा वहां वहां तक कमाल होता जाता है। इसलिए ये ध्यान रख लीजिए कि जब आप सत्संग में भी आकर बैठोगे तो महान पुरुष की जो आंखों की शक्ति है, उसका जो ओरा है, वो भी आपको प्रभावित करता है और आपके अंदर कुछ न कुछ तो चेंज लाता है। और जहां भक्ति वाला वातावरण सबका एक साथ शुरू हो जाए तो फिर तो तरंग बहुत बढ़ जाती है। और आपके अंदर जो प्रेम है वो प्रेम एक रूप धारण कर लेता है। प्रेम कहीं आदर बन गया बड़ों के प्रति, और उसके बोलने का तरीका भी बदल जाता है। एक व्यक्ति तेजी तेजी से दौड़ता हुआ आ रहा है, दूसरा सामने से मिला, कहाँ से आए हो भाई? तो क्या बताता है, आज मेरी माँ का जन्मदिन था, माँ का जन्मदिन मना के आया हूँ। अच्छा, पर कहाँ से? घर से आ रहे हो? बोले नहीं नहीं, माँ रहती है वृद्धाश्रम में, सात साल से रह रही है, तो मैं वहीं जन्मदिन मना के आया हूँ। अब वो पूछता तुम कहाँ रहते हो? बताया मैं इधर, तुम्हारी माँ तुम्हारे साथ रहती है। व्यक्ति कहता है मेरी इतनी औकात नहीं है, ना इतनी बड़ी हिम्मत कि मैं माँ को रख सकूं। मैं तो बचपन से ही जन्म लेने के साथ से आज तक माँ के साथ ही रहता हूँ। माँ को रखने वाला कौन? मैं माँ के साथ रहता हूँ, माँ मेरे साथ नहीं। अच्छा, वो जो मकान है बड़ा सा, वो तुम्हारा ही है? कब बना था? बोले अभी दो तीन साल पहले। पहले कहाँ रहते थे? पहले दूसरे पुराने मकान में रहते थे। तो मकान तो तुमने बनाया। कहता मैंने तो मेहनत करी है, लेकिन आशीर्वाद मेरी माँ का था। मेरी माँ ने सपना देखा था मेरे बच्चे के पास इतना बड़ा मकान हो और ये माँ का मकान है, उसके आशीर्वाद से बना। कर्म करने का अधिकार मेरा था, मैंने बनाया, लेकिन ऐसे समझो माँ की कृपा से बना। नाम क्या रखा मकान का? बोले मातृ छाया, माँ की छाँव, उसकी कृपा की छाँव। इसलिए कितना भी बड़ा हो जाए, जिसके अंदर वो प्यार है, आदर है, वो ये नहीं कहता मैं माँ मेरे साथ रहती हो, कहता मैं माँ के साथ रहता हूँ। ये भक्ति का रूप है। और ऐसे लोग जब करुणा से भरपूर होते हैं, भक्ति वाले लोग, तो ये ध्यान रख लेना, ऐसे लोगों के अंदर एक गुण होता है। अपना दुख तो उन्हें दिखाई देता ही है, लेकिन दूसरे का दुख पहले दिखाई देता है। अपने लिए कुछ करते हैं तो दूसरों के लिए भी कुछ करते जरूर हैं। भक्ति जब करुणा बन जाती है तो वही एक रूप धारण करती सेवा का। जब आप सेवक बन जाते हैं ना, तो समझना चाहिए, एक तो स्वयं सेवक बनना, अपने सेवक खुद, किसी से सेवा कराने नहीं, और दूसरी दूसरों का सहारा बनना। जब दूसरों का सहारा आप बन जाते हैं तो कमाल हो जाता है, तब बड़ा मजा आता है कि आज इस लायक तो बनाया भगवान ने मुझे कि मैं किसी के काम आ रहा हूं।
परम पूज्य श्री Sudhanshu ji Maharaj के पावन सानिध्य में विराट भक्ति सत्संग दिनांक 21 से 23 मार्च 2024। कार्यक्रम की रूपरेखा शुभारंभ 21 मार्च 2024 सायं 5 से 7 बजे, 22 से 23 मार्च प्रातः 9 से 11 बजे एवं सायं 5 से 7 बजे। विशेष कार्यक्रम मंत्र दीक्षा 23 मार्च दोपहर 12 बजे। स्थान थोपटे बैंक्वेट, गुडाम्बे चौक, रामनगर, राहटड़ी मेट्रो हॉस्पिटल के नज़दीक, पुणे। आयोजक Vishwa Jagriti Mission पुणे मंडल। संपर्क सूत्र आप सब परिवार सादर आमंत्रित हैं। अर्चिका दीदी जी के पावन सानिध्य में पूर्णिमा दर्शन एवं होली मंगल मिलन समारोह।
खेले तो अयो मोरे गाँव रे।
दिनांक 25 मार्च 2024 सायं 4 बजे, आनंद धाम आश्रम, बक्करवाला मार्ग, नई दिल्ली। आयोजक Vishwa Jagriti Mission. संपर्क सूत्र आप सब परिवार सादर आमंत्रित हैं। आओ मिलकर खेलें फूलों की होली। परम पूज्य श्री Sudhanshu ji Maharaj के पावन सानिध्य में विराट भक्ति सत्संग दिनांक 28 से 31 मार्च 2024। कार्यक्रम की रूपरेखा शुभारंभ 28 मार्च 2024 सायं साढ़े चार से 7 बजे, 29 से 31 मार्च 2024 प्रातः साढ़े आठ से 11 बजे, सायं साढ़े चार से 7 बजे। विशेष कार्यक्रम मंत्र दीक्षा 31 मार्च दोपहर 12 बजे। स्थान पावन धाम आश्रम, नजदीक देवीलाल चौक, करनाल। आयोजक Vishwa Jagriti Mission करनाल मंडल। संपर्क सूत्र आप सब परिवार सादर आमंत्रित हैं।